Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार राज्य आयुष समिति की तरफ से निकल के आ रही एक नई भर्ती के बारे में। दोस्तों, बिहार राज्य आयुष समिति की तरफ से जो है यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पे जो है यहाँ पे एक नई भर्ती निकाली गई थी। इसके लिए जो यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन भी शुरू कर दिया गया था। तो आज के इस वीडियो में आपको हम जानकारी देने वाले हैं कि ये वैकेंसी किस प्रकार से निकल के आ रही है, ये वैकेंसी असली है या नकली है, आपको इसमें आवेदन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। हमारे एक जो है सब्सक्राइबर मित्र हैं जिन्होंने मुझे जो है व्हाट्सएप पे एक पीडीएफ भेजा है, कुछ इस प्रकार से मैं अभी आपको जो है दिखा रहा हूं। तो कुछ इस प्रकार जो यहाँ पे एक पीडीएफ हमें भेजा गया था और हमें पूछा गया था कि सर हमें जो यहाँ पे जानकारी दीजिए कि ये वैकेंसी असली है या नकली है, हमें इसमें आवेदन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और इसका आवेदन किस प्रकार से होगा। तो आज के इस वीडियो आपको पूरा डिटेल में हम जानकारी देने वाले हैं। यहाँ पे एक पेपर कटिंग के माध्यम से जो है हम आपको जानकारी देने वाले हैं बिहार राज्य आयुष समिति की तरफ से जो निकल के आ रही भर्ती है उसके बारे में आपको जो पूरी जानकारी हम देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे जानकारी देते हैं कि अगर आप जो इसमें ऑनलाइन आवेदन करने की सोच रहे हैं, अगर आप जो इसमें ऑनलाइन आवेदन करने वाले हैं तो उससे पहले आपको जो इस वीडियो को पूरा देखना है, क्योंकि इस वीडियो में जो इस वैकेंसी के बारे में आपको पूरा डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, पूरा एग्जैक्ट आपको जानकारी देने वाला हूं कि ये वैकेंसी असली है, नकली है, फर्जी है, क्या है ये वैकेंसी, आपको पूरा डिटेल में जानकारी देने वाले हैं। आपको इसमें आवेदन करना चाहिए नहीं करना चाहिए, सब कुछ हम आपको जो यहाँ पे बताने वाले हैं। तो यहाँ पे जो एक पेपर कटिंग ऑफिशियली जारी किया गया है बिहार सरकार के द्वारा, तो उसके बारे में हम आपको जो है जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर, आपको जो यहाँ पे पेपर कटिंग के माध्यम से जानकारी देते हैं कि आपको जो इसमें आवेदन करना है या नहीं करना है। तो जैसा कि आप देख पाएंगे दोस्तों, मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे जो एक पीडीएफ पड़ा हुआ है, ये जो है नोटिफिकेशन जो हमें यहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर मित्र ने प्रोवाइड किया है वो जो हमारा पड़ा हुआ है। उसके बाद दोस्तों आपको दिखाएंगे कि जो ऑफिशियल यहाँ पे बिहार सरकार के द्वारा जारी किया गया है पेपर कटिंग, उसको भी हम आपको जो है दिखाएंगे। तो यहाँ पे जो है कुछ इस प्रकार से ये जो है भर्ती निकल के आ रही है। यहाँ पे बताया गया राज्य ayush samiti bihar पटना, स्वास्थ्य विभाग बिहार सरकार पटना। तो यहाँ पे निबंधन संख्या भी दिया गया, दूरभाषा संख्या, वेबसाइट और सारा चीज़ यहाँ पे जो है दिया गया। उसके बाद यहाँ पे बताया गया विज्ञापन संख्या और कार्यक्रम। उसके बाद यहाँ पे जो लिखा गया दोस्तों उसको मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ। तो यहाँ पे बताया गया राज्य में आउटसोर्स के माध्यम से सभी अड़तीस जिलों में आयुष्मान भारत के अंतर्गत एवं जिला स्वास्थ्य समिति से लेकर अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र स्तर तक तथा स्वास्थ्य विभाग के कार्यालय कार्यक्रम प्रबंधन में डाटा ऑपरेटर की स्थापना एवं संचालन राज्य ayush samiti bihar द्वारा निवेदित के माध्यम से चयनित agency members intelligence security of India Patna के द्वारा किया जा रहा है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो है intelligence members intelligence security of India Patna के द्वारा जो है यहाँ पे ये भर्ती निकाली जा रही थी। अब दोस्तों यहाँ पे जो ये भर्ती निकाली जा रही है ये जो है आयुष्मान भारत जो है उसके लिए निकाली जा रही थी और यहाँ पे जो है बिहार राज्य आयुष समिति की तरफ से जो यहाँ पे निकाली जा रही थी। अब दोस्तों ये जो एजेंसी है ये जो है एक एजेंसी है जो कि आप लोगों का भर्ती निकालता है, तो उसी के बारे में यहाँ पे जो है जानकारी दिया गया। उसके बाद बताया गया आयुष भारत के तहत राष्ट्रीय आयुष मिशन आयुष मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा वित्तीय वर्ष 2020-21 में सभी अड़तीस जिलों में डाटा ऑपरेटर दिया जा रहा है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि सभी अड़तीस जिलों में जो है यहाँ पे ये बहाली होने वाली है और यहाँ पे कुछ नाम दिए गए हैं। ये जो नाम इसलिए दिए गए हैं कि इस इस जिले में जो यहाँ पे भर्ती करने वालों का जो यहाँ पे नाम दिया गया है। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पर जो सारी जानकारी दिया गया है। अब दोस्तों हम ऑफिशियल दिखाते हैं जो यहाँ पे बिहार सरकार के द्वारा जारी किया गया है नोटिफिकेशन, यहाँ पे जो बिहार सरकार के द्वारा पेपर कटिंग जारी किया गया उसके बारे में। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि हमारे पास जो एक पेपर कटिंग पड़ा हुआ है, यहाँ पे बताया गया दोस्तों कि मैं आपको बढ़िया से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पाओगे राज्य आयुष समिति स्वास्थ्य विभाग बिहार सरकार पटना, सेम वही आप लोगों का है। निबंधन संख्या भी यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद द्वितीय तला ये सारा चीज़ आप लोगों का दिया गया है। वेबसाइट भी आप देख सकते हैं कि सेम वेबसाइट वही वाला दिया गया है। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि सेम वेबसाइट वही वाला दिया गया है। दोस्तों यहाँ पे ये जो वेबसाइट दिया गया है ये सिर्फ शो करने के लिए दिया गया है ताकि लोगों को लगे कि ये जो है सिर्फ ऑफिशियल है, लेकिन ये जो वैकेंसी है ये पूरी तरीके से फर्जी वैकेंसी है। इसके बारे में जो यहाँ पे जानकारी दिया गया है। यहाँ पे बताया गया दोस्तों आवश्यक सूचना जनहित में जारी, डाटा एंट्री ऑपरेटर के उम्मीदवार नकली भर्ती के वादे से रहें सावधान। यहाँ पे ये जानकारी दिया गया है। यहाँ पे बताया गया डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर कार्य करने हेतु इच्छुक उम्मीदवार को यह सूचित किया जाता है कि आयुष्मान भारत के अंतर्गत जिला स्वास्थ्य समिति से लेकर अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र तथा स्वास्थ्य विभाग के कार्यालय कार्यक्रम प्रबंधन की स्थापना एवं संचालन हेतु राज्य ayush samiti bihar पटना के द्वारा M S intelligence security of India Patna के माध्यम से डाटा एंट्री ऑपरेटर संबंधित नियुक्ति संबंधित नियुक्ति हेतु फर्जी पत्र देखा गया है। यानी दोस्तों यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है उसी के बारे में जानकारी दिया गया है, members intelligence security of India Patna, तो उसके बारे में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उसी के बारे में जानकारी दिया गया। और सेम जो यहाँ पे लिखा गया है सेम वही आप लोगों का जो है यहाँ पे भी लिखा गया है कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और यहाँ पे जो है आप लोगों का स्वास्थ्य समिति में ये जो है भर्ती होने वाली है। उसके बाद यहाँ पे साफ साफ आप देख सकते हैं कि बताया गया कि पटना के माध्यम से डाटा एंट्री ऑपरेटर संबंधित नियुक्ति हेतु फर्जी पत्र देखा गया है। यानी कि जो ये पत्र है दोस्तों ये बिल्कुल फर्जी है, यहाँ पे इसमें आपको आवेदन नहीं करना। अब यहाँ पे दोस्तों ये जो एक प्राइवेट कंपनी का नाम इसलिए जोड़ा गया है क्योंकि आपको जो यहाँ पे प्राइवेट वेबसाइट पर ले जाकर आवेदन करवाया जाता और यहाँ पे आप लोगों को जिससे जो है ठगी किया जाता। दोस्तों यहाँ पे ये प्राइवेट इसलिए जोड़ा गया क्योंकि यहाँ पे आप लोग पता ना लगा सकें कि ये जो है सही है या गलत है, क्योंकि आप लोगों का पहले ही नाम यहाँ पे जोड़ दिया गया कि प्राइवेट कंपनी है, तो आप सोचेंगे कि किसी भी वेबसाइट पर जो है यहाँ पे आवेदन लेंगे तो आप जो यहाँ पे आवेदन कर देंगे। लेकिन यहाँ पे बताया दोस्तों ये जो वैकेंसी है पूरी तरीके से फर्जी है और यहाँ पे आप लोगों को इसमें नहीं फंसना है। उसके बाद बताया गया दोस्तों आम जनता तथा विशेष तौर पर उम्मीदवारों को सचेत किया जाता है कि इसमें यथोचित सावधानी बरतें और नौकरी देने वाले का वादा करने वाले किसी भी धोखा अनैतिक तत्वों के, के झांसे में ना आए। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो नौकरी आप लोगों को देने का झांसा दे रहे हैं, ये जो आप लोगों का ये भर्ती निकाल रहे हैं, ये सब बिल्कुल फेक है। और ऐसा होता है जब यहाँ पे नया नया वैकेंसी निकलता है, जैसा कि अभी आप जा, लोग जानते हैं कि अभी जो है एक बहुत सारा वैकेंसी आने वाला है डाटा एंट्री ऑपरेटर का, तो उससे पहले ही आप लोगों का फर्जी होना शुरू हो चुका है। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पर जो फर्जी वैकेंसी आने लगता है जिसके लिए लोग जो है ज़्यादा उत्सुक होते हैं, उसमें जो है ज़्यादातर यहाँ पर जो है फर्जी वैकेंसी देखने को मिलता है। जैसा कि यहाँ पे आप लोगों का जो है ग्रामीण विकास विभाग की तरफ से भी ऐसा हुआ था और ग्रामीण विकास विभाग में भी जो बहुत सारे लोग जो है आवेदन करने के लिए तैयार थे, इसीलिए जो वहाँ पे भी फर्जी वैकेंसी निकाला गया था। यहाँ पे लोग देखते हैं कि आप लोगों का जो है मांग क्या है, अगर आप लोगों का मांग जो रहता है उस पर जो एक फर्जी वैकेंसी निकाल देते हैं और वहाँ से अच्छा खासा पैसा कमा लेते हैं। और ये जो है फर्जी वैकेंसी वाले बहुत सारे पकड़ा चुके हैं और बहुत सारे जो है जल्द ही पकड़े जाएंगे। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पे जो जानकारी दिया गया। अब दोस्तों आप लोगों को बता दें कि अगर आपको जो कोई भी वैकेंसी आता है तो यहाँ पे जो जब भी वैकेंसी निकलती है तो जब भी वेबसाइट होगा दोस्तों वहाँ पे जो है Bihar dot G O V dot in रहेगा, यानी कि जी ओ वी डॉट इन रहेगा, या फिर जो है एन आई सी डॉट इन रहेगा, या फिर जो है B I H dot in रहेगा। अगर आपका बिहार का या किसी राज्य का है तो राज्य का आप लोगों का जो यहाँ पे नाम रहेगा। देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आयुष मंत्रालय का जो वेबसाइट है उसमें dot G O V dot in लगा हुआ है, यानी कि जो ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है और यहाँ पे भी उसी वेबसाइट को जो है छाप दिया गया है, जिससे कि आप लोगों को लगे कि ये जो है बिल्कुल सही वैकेंसी है, बिल्कुल असली वैकेंसी है। लेकिन ये सारा वैकेंसी जो है फेक होता है। आप लोगों को सबसे पहले देखना है कि पीछे में डॉट एन आई सी लगा हुआ है या नहीं, डॉट जी ओ वी लगा हुआ है या नहीं, यहाँ पे डॉट जो है बी आई एच लगा हुआ है या नहीं। अगर बिहार की है तो, अगर दूसरे स्टेट की है तो मुझे ज़्यादातर मालूम नहीं है कि वो लोग कौन कौन सा जो है यूज़ करते हैं, लेकिन हम लोग जो है बिहार के बारे में बात कर रहे हैं तो बिहार में बी आई एच आप लोगों का लगता है डॉट इन, यहाँ पे आप लोगों का लगता है dot G O V dot in लगता है, यहाँ पे एन आई सी डॉट इन लगता है। तो ये सारी चीज़ आपको देख लेना है, तभी आपको जो है कहीं भी आवेदन करना है। अगर आपको फर्जी कुछ दिखता है, कुछ आप लोगों को लगता है कि ये फर्जी हो सकता है, तो आप लोग मुझे जो है यहाँ पे हमारे जो Instagram है उस पर भेजिए, हम आप लोगों को जो है रिप्लाई करेंगे। आप Instagram पे हमें जो जानकारी दीजिए कि सर हमें जो इसके बारे में बताइए, तो मैं जो उसके बारे में सर्च करके आप लोगों को जो जानकारी दे दूंगा।
I hope दोस्तों मैंने आपको जानकारी दे दी कि आपको जो इसमें आवेदन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। जो यहाँ पे बिहार राज्य आयुष समिति की तरफ से वैकेंसी निकल के आ रही है, इसमें आपका आवेदन होगा या नहीं होगा, ये असली है या फर्जी है। दोस्तों आपको बता दें कि आपको जो है बहुत ही सावधान रहना है, क्योंकि यहाँ पे जो भी वैकेंसी ज़्यादा निकलना शुरू होती है, यानी कि जिसके बारे में ज़्यादा जानकारी निकलना शुरू होती है, वहाँ पर जो है फर्जी वैकेंसी आना शुरू हो जाता है। दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे अभी हाल फिलहाल में जो है अड़तीस सौ कुछ पदों पर जो है यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर के जो है यहाँ पे पद निकाले गए थे। ऐसे में दोस्तों यहाँ पे जो इसका फर्जी वैकेंसी जो है आना शुरू हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे लोग जो है यहाँ पे इस वैकेंसी को ज्यादा जो है यहाँ पे देखना चाहते हैं, इस वैकेंसी में जो है ज्यादा लोग आवेदन करना चाहते हैं, तो ऐसे में जो है फर्जी वैकेंसी ज्यादा निकाला जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पे ग्रामीण विकास प्राधिकरण की तरफ से भी जो है इस प्रकार से निकाला गया था, जो कि मैंने आपको वीडियो बनाकर जानकारी दिया था। दोस्तों आपको बता दें कि अभी जो है आप लोगों को बहुत ही सावधान रहना है। अगर आपको ऐसा कुछ मिलता है जिसपे कि आपको जो है शंका हो या फिर किसी भी प्रकार की परेशानी हो, तो आप जो है मुझे अपना मेल पे भेज सकते हैं। हमारा जो मेल आईडी है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां पे हमें मेल कर दीजिए कि सर हमें जो इसके बारे में जानकारी दीजिए, या फिर हमारा जो Instagram आईडी है आपको टाइप करना है Rishikesh kumar जीरो एट, तो आपको जो हमारा Instagram आईडी मिल जाएगा। तो वहां पे भी आप हमें जो है सवाल पूछ सकते हैं, हमें जो है पीडीएफ भेज सकते हैं, जिससे कि हम जो है आप लोगों को जानकारी दे सकेंगे कि ये जो वैकेंसी फर्जी है या फिर असली है। सब कुछ आपको हम डिटेल में बताएंगे। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।